नमस्कार दोस्तो प्रिग्नेंसी हेल्थ यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो जैसे ही गर्वती महिला प्रिग्नेंसी के साथवे महिने में परवेश करती है तो उसी समय से उनके घड के सारे लोग गर्वती महिला का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना सुरू कर देते हैं क्योंकि प्रेग्नेंसी का साथवा महिना एक ऐसा मुश्किल समय होता है जहां गर्वती महिला को अपने खान पान से लेकर अपने सेहत के प्रती विशेश साबधानिया बढ़तने की जरुवत होती है क्योंकि इस समय आपकी जड़ा सीवी लापड़वा ही आपको एवं आपके सिसु को खत्रे में डाल सकता है दरसल गर्वा वस्ता के साथवे महिने में सिसु के मिस कैरेज होने के चांसज अधिक रहते हैं इसलिए प्रेग्नेंसी के साथवे महिने में आप अपने सेहत का विशेश रूप से ध्यान रखे और प्रेगनेंसी के दोरान कुछ ऐसी चीजों का सेवन बिल्कुल भी ना करें जो गर्वपात का कारण बन सके दोस्तो प्रेगनेंसी के अंतिमतिमाही यानि सातवे महिने में परवेश करते ही हर गर्वती महिला या जानना चाहती है कि इस समय उनके सिसू का कितना बिकास हो चुका है एवं इस दोरान उन्हें अपने आहार में ऐसी कौन सी चीजों को सामिल करनी चाहिए जिसे कि उनका होने वाला सिसू सारीरिक रूप से स्वस्तो हो तो दोस्तो आज के इस प्रेगनेंसी वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि प्रेगनेंसी के साथवे महिने में आपके सिसू का कितना बिकास हो चुका है एवं इस महिने आपको अपने आहार में ऐसी कौन सी चीजों को सामिल करना है और दोस्तो इस वीडियो के माध्यम से हम यह भी जानेंगे कि प्रिग्नेंसी के साथवे महिने में परवेस करते ही आपके बड़ी में कौन-कौन से लक्षन दिखने सुरू हो जाते हैं और इस समय आपको अपने सेहत की देखवाल कैसे करनी है दोस्तो इन सभी टॉपिक पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे तो फ्रेंड्स आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को अंत तक चरूर देखिए तो आईए दोस्तो आप सबसे पहले जानते हैं कि प्रिग्नेंसी के साथवे महिने में परवेस करते ही आपके बड़ी में कौन-कौन से बदलाव एवं लक्षन देखने को मिलते हैं दोस्तो जैसे ही आप प्रिग्नेंसी के साथवे महिने में परवेस करती हो तो इस समय से आपका वजन वहुत ही तेजी से बढ़ने लगता है जिस कारण आपको पीठ दर्द की समस्या हो सकती है इस परकार की समस्या से बचने के लिए आप नियमित रूप से संतुलित आहार कहीं सेवन करें वैसे खाद पदार्थों का सेवन बिलकुल भी ना करें जो आपके मोटापा का कारण बन सके दोस्तो प्रेग्नेंसी के साथवे महिने में आपके सिसु का विकास बहुत ही तेजी से होता है जिस कारण आपके पेट के आकार में भी बहुत तेजी से ब्रीधी होती है पेट के आकार में ब्रीधी होने के कारण एवं वजन बढ़ने के कारण और आपके पैडो एबम यूरिनरी ब्लेडर पर बहुत अधिक दबाब पड़ता है जिस कारण आपको बार बार यूरिन लगने जैसी समस्या हो सकती है और चलने फिरने में भी थोड़ी बहुत पड़ेसानी हो सकती है इस परकार की समस्या होने पड़ा आप बिलकुल भी ना सिसु के बढ़ते आकार के कारण आपके पेट पर अधिक दबाब पड़ता है जिसके चलते आपको सांस लेने में भी थोड़ी पड़ेसानी हो सकती है इस परकार की समस्या होने पड़ा बिलकुल भी ना घवराएं क्योंकि इस तरह की समस्या अधिकांस गर्वती महिलाओं में देखी जाती है इस समय आपके पेट के आकार में हो रहे हैं परिवर्तन के कारण आपको कब्ज एवं पेट सम्मंदी समस्या हो सकती है इस तरह की पड़ेसानियों से बचने के लिए आप अपने आहार में संतुलित आहार जैसे हडी साक सबजी एवं फल को जरूर सामिल करें दोस्तो आप वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जानेंगे कि प्रिग्नेंसी के साथवे महिने में आपके सिसु का कितना विकास हो चुका है और इस समय आपके सिसु का कौन-कौन से अंग बन चुके हैं दोस्तो यदि बात किजा आपके सिसु के सारीरिक विकास की त आपके सिसु का ब्रेनों भी पूरी तरह से डेवलफ हो बढ़ते आकार के कारण आपका सिसु उतना मूबमेंट नहीं करसकता है जितना कि वह पहले कर रहा था दोस्तो प्रिग्नेंसी के साथवे महीने में आपके सिसु का कान इतना विक्सित हो जाता है कि वह बाहर की आवाजों को सुनकर उस पर परतिकिरिया भी दे सकता है दोस्तो अभी तक तो हमने गर्वती महिलाओं में दिखने वाली कुछ परमुक लक्षन साडिरिक बदलाव एवं सिसु के विकास संबंधी महत्पुन जानकारियां प्रात की है और अब वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जानेंगे कि प्रिग्नेंसी के सात्वे महिने में आपको अपने आहार में ऐसी कौन सी चीजों को सामिल करना है जिससे कि आप भी स्वस्त रहें और आपके सिसु का सारिरिक बिकास भी सही तरीके से हो सके दोस्तों यदि प्रिग्नेंसी के सात्वे महिने के आहार की बात की जाए तो इस समय आपको अपने आहार में पोशक तत्व से भरपूर आहार को ही सामिल करना है इसके लिए आप अपने आहार में दूद, अंडा, मचली, हडी साख सबजी एवं फनों को जरूर सामिल करें क्योंकि इसमें अच्छी मात्रा में बिटामिन्स, प्रोटिन और कैलसियम मौजूद होते हैं जो आपके सिसु के सारीरिक एवं मानसिक विकास को मजबूत बनाय रखने में मदद करता है प्रेगनेंसी के दौरान कुछ ऐसी चिजों का सेवन बिल्कुल भी ना करें जिससे कि आपको एवं आपके सिसु को किसी तरह का नुकसान हो आईए दोस्तों आप बात करते हैं कि प्रेगनेंसी के सातवे महिने में आपको अपनी सेहत की देखवाल कैसे करनी है तो आपको बता दे प्रेगनेंसी के सातवे महिने में जितना हो सके आप भरपूर आराम करें प्रेगनेंसी के दोरान आपको हमेशा तना मुक्त रहना है एवम इस समय जितना हो सके आप एकसरसाइज जरूर करें पेट पर दबाब परने वाला एकसरसाइज बिलकुल भी ना करें प्रेगनेंसी के साथवे महिने में आप किसी भी तरह का ज़्यादा वजन वाला समान बिलकुल भी ना उठाएं इससे आपके सिसु के स्वास्त पर असर पड़ सकता है दोस्तो प्रेगनेंसी का अंतिम तिमाही गर्वती महिलाओं के लिए बहुत ही नाजुक समय होता है इसलिए इस दोरान आप अपने सेहत का विशेश रूप से ध्यान रखें किसी भी तरह की सारीरिक पड़ेशानी होने पर आप तुरंत अपने नज़्दी की डॉक्टर से सलाह ले प्रेगनेंसी के दोरान आप चाय एबम कॉफी का सेवन बिलकुल भी ना करें क्योंकि चाय एबम कॉफी में कैफिन की मात्रा बहुत अधिक पाई जाती है जो आपके सिसु के स्वास्त के लिए हानिकारक हो सकता है इसलिए प्रेगनेंसी के साथवे महिने में आप इस तरह के चीजों का सेवन बिलकुल भी ना करें दोस्तो अब इस वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसे ही प्रेगनेंसी से जुरी धेर सारी जानकारी पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और पास में बेल आइकन को दबाना ना भूलें तो दोस्तो अभी के लिए इतना ही फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारीयों के साथ है जरी मिलते हैं लिए इतना ही जानकारी जानकारी जरे आप एक ह में इतना हो प्रेतक्त्राइब झ cloth पें ठांकारी है, झालू 對या दो अधर गूम